अपने। नमस्कार, आप सभी बीए पार्ट प्रथम वर्ष के विद्यार्थियों का आज के व्याख्यान में स्वागत है। आज हम हमारे पूर्व के व्याख्यान समिति के पश्चात समूह की अवधारणा पर चर्चा करने जा रहे हैं। समूह भी समाजशास्त्र की मूल अवधारणाओं में रखा गया है। समूह जिसे इंग्लिश में ग्रुप नाम से संबोधित किया जाता है, ग्रुप से उच्चारित किया जाता है। सोशोलॉजी में महत्वपूर्ण बेसिक कंसेप्ट के अंतर्गत अपनी भूमिका रखता है। समूह मानव जी, जीवन की, मानव समाज के संगठनात्मक स्वरूप की प्रथम सीढ़ी है, अर्थात ऑर्गेनाइज सोसाइटी का फ़र्स्ट फॉर्म के अंतर्गत हम इसे मानते हैं। और इसीलिए ये ह्यूमन बीइंग की नेसेसरी रिक्वायरमेंट भी है, मानव समाज के लिए अत्यंत आवश्यक भी है। इस संबंध में एक महत्वपूर्ण समाजशास्त्री हुए हैं जॉन डन। और जॉन डन ने यह लिखा कि कोई भी व्यक्ति एक द्वीप नहीं है, अर्थात एक ऐसा निर्जन या शांत प्राणी नहीं है जिस प्रकार एक द्वीप होता है जो कि एक समुद्र से घिरा हुआ भौगोलिक क्षेत्र जिसे माना जाता है। अर्थात प्रत्येक व्यक्ति को किसी न किसी व्यक्ति की आवश्यकता होती है, ऐसा जॉन डन कहते हैं। और जब किसी एक व्यक्ति को दूसरे व्यक्ति की आवश्यकता होती है तो ऐसी स्थिति में जब दो व्यक्ति मिलते हैं तो वह एक संगठन का रूप बनाते हैं जिसे हम समूह कहते हैं। हैरी एम जॉनसन, माने हुए समाजशास्त्री, भी कहते हैं कि समाजशास्त्र सामाजिक समूहों का विज्ञान है, अर्थात समाजशास्त्र में हमारी जो भी अध्ययन पद्धति है, जो भी अध्ययन विषय क्षेत्र है, वह समूह ही है, अर्थात समूह समाजशास्त्र की महत्वपूर्ण इकाई है। बोगार्ट्स ने तो यहाँ तक कह दिया है कि समाजशास्त्र समूहों का अध्ययन है, अर्थात समाजशास्त्र में यदि कोई स्टडी की जाती है तो वह समूह की की जाती है। समूह के अतिरिक्त समाजशास्त्र को अगर समूह को हटा लिया जाए तो समाजशास्त्र की अध्ययन वस्तु कुछ भी नहीं रहेगी। इन दोनों परिभाषाओं के आधार पर हम समूह की उपयोगिता को समाजशास्त्र में समझ सकते हैं।
मैकाइवर एवं पेज ने भी समूह की परिभाषा दी। उनके अनुसार समूह से तात्पर्य व्यक्तियों के किसी भी ऐसे संग्रह से है जो एक दूसरे पर प्रभाव डालते हैं, वे एक समूह का निर्माण करते हैं। अर्थात मैकाइवर एवं पेज कहते हैं कि समूह से तात्पर्य व्यक्तियों के किसी भी ऐसे संग्रह से है जो एक दूसरे पर प्रभाव डालते हैं तो वे एक समूह का निर्माण करते हैं। अर्थात जब एक व्यक्ति कोई भी कार्य करे और उसका प्रभाव दूसरे व्यक्ति पर पड़ता है और दूसरा व्यक्ति भी कोई कार्य करे और उसका प्रभाव पहले व्यक्ति पर पड़ता है तो इस प्रकार एक समूह का निर्माण हो जाता है। मैकाइवर एवं पेज ऐसा मानते हैं। रॉबर्ट के मर्टन माने हुए समाजशास्त्री, उनके अनुसार समूह की समाजशास्त्रीय अवधारणा मनुष्यों की एक संख्या का संकेत करती है, अर्थात समूह में, ग्रुप में मेनली मुख्य रूप से एक संख्या होती है जो दो या दो से अधिक होती है। ये संख्या एक दूसरे से स्थापित प्रतिमानों के अनुसार अंतःक्रिया करती है, अर्थात समाज में पहले से जो नॉर्म्स स्थापित कर दिए गए हैं, इस्टेब्लिश कर दिए गए हैं, उन नॉर्म्स के अकॉर्डिंग ये इंटरेक्शन करते हैं, अंतःक्रिया करते हैं। मर्टन की परिभाषा के अंतर्गत जो तीन महत्वपूर्ण बिंदु हैं वह इस प्रकार हैं। मनुष्यों की संख्या अर्थात the number of human being, सामाजिक संबंधों का पाया जाना, सोशल रिलेशनशिप, और तीसरा है समूह के प्रति हम की भावना, अर्थात प्रत्येक व्यक्ति के अंतर्गत अपने समूह में रहने का भाव होता है, वी की भावना जिसे हम कहते हैं। ये तीनों चीज़ें जिस ये तीनों इकाइयाँ मिलकर समूह का निर्माण करती हैं, ऐसा मर्टन का मानना है। अब हम इन परिभाषाओं के बाद John Harry M Johnson, Bogaerts, MacIver M Page और रॉबर्ट के मर्टन की परिभाषाओं के पश्चात अब हम आज के व्याख्यान में समूह की कुछ विशेषताओं पर चर्चा करेंगे। समूह की जो पहली विशेषता है वह है व्यक्तियों का समूह, अर्थात The number of human being, व्यक्तियों की संख्या। किसी भी समूह का निर्माण एक अकेले व्यक्ति के द्वारा नहीं हो सकता। इसके लिए दो या दो से अधिक व्यक्तियों का होना आवश्यक है, अर्थात two and more than two persons made group. अर्थात एक समूह से तात्पर्य व्यक्तियों की संख्या से होता है और यह संख्या मोर देन टू अर्थात दो से अधिक होती है। यह समूह की पहली और प्राथमिक विशेषताओं में आती है। इसके पश्चात है कार्य विभाजन, work division of labour, work division. इसके अंतर्गत समूह का निर्माण किसी विशिष्ट उद्देश्य के लिए होता है, अर्थात इस उद्देश्य की प्राप्ति के लिए समूह के सदस्यों का कार्य विभाजित कर दिया जाता है। अर्थात किसी भी छोटे से छोटे ग्रुप में या बड़े से बड़े smallest and greater than group में प्रत्येक व्यक्ति को कुछ निश्चित कार्य वर्क असाइन कर दिए जाते हैं। इसे डिवीज़न ऑफ लेबर अर्थात श्रम विभाजन कहा जाता है। और प्रत्येक समूह में प्रत्येक सदस्य के पास कोई ना कोई कार्य अवश्य होता है। तीसरी जो विशेषता है वह कहलाती है सामान्य रुचि, कॉमन हॉबीज। अर्थात किसी भी समूह का निर्माण उन व्यक्तियों से होता है जिनकी रुचि एवं हित सामान्य होते हैं, अर्थात common interest and common hobbies he group के निर्माण में भूमिका निभाती है। अर्थात किसी भी समूह का निर्माण उन व्यक्तियों से, उन पर्सन से होता है, ह्यूमन बीइंग से होता है जिनकी रुचि, इंटरेस्ट एवं हित, हॉबीज, रुचि, हॉबीज एंड इंटरेस्ट हित सामान्य होते हैं। चौथा है समूह में एकता। एकता के अभाव में समूह की कल्पना भी नहीं की जा सकती है, अर्थात unity is a primary need for groups, अर्थात एकता का भाव ग्रुप के लिए आवश्यक है और lack of unity then meaning is not a group, अर्थात जब एकता का अभाव है तो हम किसी भी ग्रुप की कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। ऐच्छिक सदस्यता, समूह की सदस्यता ऐच्छिक होती है, अर्थात रिक्वायर बेस्ड होती है। प्रत्येक व्यक्ति अपने ऑप्शन के आधार पर किसी समूह का सदस्य होता है या नहीं होता है। व्यक्ति सभी समूहों का सदस्य नहीं बन सकता है, वरन उन्हीं समूह की सदस्यता ग्रहण करता है जिसमें उसके हित व रुचि होते हैं। अर्थात जो पूर्व की जो मैंने विशेषता बताई, कॉमन हॉबीज एवं इंटरेस्ट, इसी के आधार पर कोई भी व्यक्ति किसी समूह की मेंबरशिप को अडॉप्ट करता है अर्थात समूह में, ग्रुप में मेंबरशिप जो होती है वह स्वैच्छिक होती है, व्यक्ति जन्म से किसी समूह का सदस्य नहीं बन सकता है। स्तरीकरण स्तरीकरण के लिए अंग्रेजी में जो शब्द प्रयोग किया जाता है वह है स्ट्रेटिफिकेशन। समूह में स्तरीकरण का गुण पाया जाता है, अर्थात ग्रुप में स्ट्रेटिफिकेशन देखने को मिलता है, अर्थात उच्चता एवं निम्नता का भाव भी समूह में स्तर बना के बना दिए जाते हैं। वे अलग अलग परिस्थिति व भूमिका समूह में निभाते हैं, अर्थात प्रत्येक व्यक्ति के रोल एंड स्टेटस भी अलग अलग होते हैं। समूह में, ग्रुप में कई स्तर होते हैं, प्रत्येक व्यक्ति को अपने स्तर के अनुरूप कार्य करना पड़ता है, जिसे हम रोल भूमिका कहते हैं, और प्रत्येक स्तर से संबंधित जो उसे पद प्राप्त होता है उसे हम स्टेटस कहते हैं। स्थायित्व स्थायित्व स्टेबिलिटी, अर्थात समूह की जो स्थायित्व है, स्टेबिलिटी है, वह कम होती है, अर्थात कॉमन इंटरेस्ट और कॉमन हॉबीज़ के अचीवमेंट के पश्चात वह ग्रुप नष्ट भी हो सकता है, टूट भी जाता है। अर्थात समूह में जब उनके निर्माण के पीछे जो उद्देश्य छिपे होते हैं, उनके जो हित छुपे होते हैं, वह अगर पूरे हो जाते हैं तो उसके पश्चात समूह टूट जाता है। ढांचा, स्ट्रक्चर, प्रत्येक समूह की अपनी एक संरचना होती है, स्ट्रक्चर होता है, अर्थात उनके नियम, कार्यप्रणाली, अधिकार, कर्तव्य, पद एवं भूमिका आदि पहले से तय होते हैं। अर्थात प्रत्येक ग्रुप में रूल्स काम करते हैं, प्रोसेसिंग काम करती है, ऑर्डर्स काम करते हैं, स्टेटस एवं रोल काम करते हैं। इस प्रकार प्रत्येक ग्रुप में एक अपना स्ट्रक्चर होता है, उस स्ट्रक्चर के अनुरूप वह समूह, वह ग्रुप अपनी भूमिका को निभाता है, अपने कार्य को करता है। अंत में जो समूह की विशेषता है, लास्ट विशेषता है, वह है जागरूकता, अवेयरनेस। एक समूह के लोगों में परस्पर जागरूकता, सहानुभूति एवं सहयोग की भावना होती है। अर्थात प्रत्येक ग्रुप में जो व्यक्ति शामिल हैं, जुड़े हुए हैं, उन सभी में आपस में एक दूसरे के प्रति म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग, म्यूचुअल अवेयरनेस और सिंपैथी के गुण विद्यमान होते हैं। और यह जो म्यूचुअल अवेयरनेस, म्यूचुअल सिंपैथी जो ग्रुप में सम्मिलित होती है, वही ग्रुप को बांधे रखने का काम करती है, बनाए रखने का काम करती है। इस प्रकार आज के व्याख्यान में हमने ग्रुप अर्थात समूह की समाजशास्त्र में उपयोगिता, समूह का अर्थ एवं परिभाषा और समूह की विशेषताओं पर चर्चा की। एक बार संक्षिप्त में मैं पुनः आपको बता दूँ, समाज की प्रथम मौलिक आवश्यकताओं में समूह माना जाता है। समूह से तात्पर्य अर्थात अर्थ जो सामान्य समाजशास्त्र में हम रखते हैं वह है दो या दो से अधिक व्यक्तियों का एक संग्रह जो परस्पर सामान्य हित और रुचि के अनुरूप निर्मित होता है। समाजशास्त्र में समूह बहुत महत्वपूर्ण उपयोगिता रखता है। बोगार्ट्स नामक समाजशास्त्री कहते हैं कि समाजशास्त्र तो केवल वास्तव में सामाजिक समूहों का ही अध्ययन करता है और इसकी विषय वस्तु इसके अतिरिक्त कुछ हो भी नहीं सकती। मैकाइवर एवं पेज और रॉबर्ट के मर्टन भी समूह की परिभाषा रखते हैं और रॉबर्ट के मर्टन का तो मानना है कि समूह का जब भी हम हमारे सामने विचार आता है तो तीन चीज़ें निकल कर आती हैं। पहली है व्यक्तियों की संख्या, दूसरा है सोशल रिलेशनशिप और तीसरा है we feeling, हम की भावना। ये तीन चीज़ें ही मिलकर ही समूह का निर्माण करती हैं। और समूह की जो विशेषताएँ हैं उसके अंतर्गत व्यक्तियों की संख्या, कार्य विभाजन, सामान्य रुचि, एकता, यूनिटी, ऐच्छिक सदस्यता, स्तरीकरण, स्ट्रेटिफिकेशन, स्थायित्व, स्टेबिलिटी, स्ट्रक्चर, ढांचा और जागरूकता अर्थात अवेयरनेस, ये नौ विशेषताएँ समूह में होती हैं। आज के व्याख्यान में इतना ही। अगले व्याख्यान में हम समूह का जो वर्गीकरण है उस पर चर्चा करेंगे। धन्यवाद।